जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, जैसे कि बहुत सारे लोगों के साथ शायद ये चीज़ होती होगी कि जब भी वो पूजा या साधना मतलब कंटिन्यू करना शुरू कर देते हैं तो उस समय बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, चिड़चिड़ा स्वभाव हो जाता है। ये क्या होता है, किन कारणों से होता है और किन लोगों को अधिकतर ये चीज़ें आती हैं, तो अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। एक बार फिर मंगल कामना, आपका परिवार सुखमय हो, मंगलमय हो, आनंदमय हो। मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करती रहे। जय सीताराम। क्या होता है जब हम पूजा करते हैं, याचना करते हैं, साधना करते हैं, तपस्या करते हैं, तब अधिक से ज़्यादा गुस्सा उत्पन्न होता है। हम इस टॉपिक पर वीडियो इसलिए बना रहे हैं, किसी भक्त के साथ ऐसा हो रहा है, एक के साथ नहीं, कईयों के क्वेश्चन इस प्रकार के आ गए तो कि गुरुजी जब हम पूजा करते हैं तो अचानक ही बहुत एकदम तेजी से गुस्सा उत्पन्न होता है। ऐसा क्यों होता है, किन कारणों से होता है, किस कारण होता है, मैं आपको आज सारी बातों से ये पर्दा उठेगा। जब भी हम भगवान के प्रति कोई पूजा याचना का संकल्प ले लेते हैं, पूर्ण निष्ठा भाव से हम बैठ जाते हैं अपने आप को तपाने के लिए। देखिए, जब बॉडी में कोई तपस उत्पन्न होती है तो विकार तो उत्पन्न होता ही है, शरीर के अंदर अपने आप ही कहीं ना कहीं हलचल होने लग जाती है। सबसे पहले अगर आपके पास ये गुस्से का संकेत आता है और एक बार आता है, अधिक बार आता है, इसके कई प्रकार के संकेत हो सकते हैं। मैं आपको पहले बताता हूं। पहला तो शरीर पर कोई नकारात्मक ऊर्जा हो सकती है, वो चाहती नहीं है आप कोई पूजा याचना करें, और अगर कर भी रहे हो तो कहीं ना कहीं इस पूजा याचना से आप क्या प्राप्त कर जाओगे और कहीं हमें ये शरीर को छोड़ना ना पड़ जाए, उनको भी इस प्रकार का भय रहता है। दूसरी बात ये होती है कि जो शरीर के अंदर कोई अगर कोई पितृ आता है, पितृ शक्ति आ रही है, अगर वो प्रेत योनि के अंदर है, तो आप जब पूजा याचना तपस्या करते हो तो वो शरीर के अंदर वो उस चीज पे इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि आपके शरीर पर ही तो वो चीज रहती है। आपने कंटिन्यू अपने आप को बदलने की कोशिश कर दी। याद रखो, जब हम अपने आप में बदलते हैं, मान लीजिए अगर हम रोज पांच रोटी खाते हैं तो किसी दिन हम अगर तीन रोटी खाने लग जाएंगे तो धीरे धीरे हमारे शरीर में एक व्याकुलता तो उत्पन्न होगी कि एकदम ही अचानक ही हमारा जो है भूख जो है एकदम हमने अपने आप को घटा दिया, फिर दो कर दी, फिर एक कर दी, तो आपके अंदर तड़प तो उत्पन्न होगी। तो इसी प्रकार से जब आप किसी सकारात्मक ऊर्जा के संपर्क में जाते हो, सकारात्मक ऊर्जा की गुणगान करने लग जाते हो, तो जो शरीर पर कहीं ना कहीं नकारात्मक ऊर्जा होती है तो उसके ऊपर प्रभाव उत्पन्न होने लग जाता है।
और तीसरा कारण ये है, अगर कोई पूजा, याचना, साधना या कोई सिद्धि प्राप्ति के लिए आप कार्य कर रहे हो तो उसमें सबसे पहला प्रथम परीक्षा का कार्य ये क्रोध ही होता है। क्रोध का ये होता है कि अगर ये व्यक्ति अगर कोई कृपा प्राप्त कर जाता है या कोई सिद्धि प्राप्त कर जाता है तो क्या ये अपने क्रोध पर अंकुश लगाना इसे आता है या नहीं आता? तो ये जरूरी होता है। अगर ये चीजें नहीं पता लगती किसी भी कारणवश तो आदमी के ऊपर क्या होता है, कहीं ना कहीं प्रभाव जो परमात्मा जिस देवी देवता की आप आराधना कर रहे हो, दिव्य देवी देवताओं को आप बुला रहे हो, जिस देवी देवताओं का आप गुणगान कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं उनके पास जो वो आपकी परीक्षा लेने के लिए इस प्रकार के संकेत भेजे जाते हैं। कहीं ना कहीं आपके शरीर के अंदर बदलाव होता है। और चौथा कारण ये होता है कि अगर हम कोई एक दैविक मंत्र की साधना कर रहे हैं, कोई ऐसा प्रभावशाली, ऐसा शक्तिशाली मंत्र है जो अपनी चरम सीमा पर पहुंचने लग जाता है, तो अपने आप ही जिस प्रकार से दूध है, अगर हम उसको सिम गैस पर रखेंगे तो थोड़ी देर बाद स्वाभाविक है कि उसमें उबाल आना ही आना है। तो उस जगह पर हमें एक संतुलन बनाकर रखना पड़ता है अपने शरीर का, अपने आकार का, अपने क्रोध का। अगर हम उस संतुलन पर एक अपने कंट्रोल करके चलें, निरंतर करके चलें, तो आप अवश्य ही अपनी साधना के अंदर आप पास हो सकते हो। ऐसे ही बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि इस शरीर पर जब पूजा करते समय क्रोध उत्पन्न होते हैं, लेकिन जो मेजर कारण है वो यही है, पूजा करते समय अधिक से ज्यादा क्रोध उत्पन्न होना। और पांचवा कारण यह भी हो सकता है कि अगर आपकी बुद्धि को किसी ने बांध दिया, अगर तंत्र विद्या के अंदर आपकी बुद्धि को मलिन शक्ति से बांधा गया है, तो आप पूजा करते समय कहीं ना कहीं गलत ख्याल भी उत्पन्न होते हैं, अधिक से ज्यादा क्रोध आता है, कहीं ना कहीं पत्नी पे क्रोध आता है, चिल्लाने का मन करता है, मलिनता की तरफ ध्यान ज्यादा खींचा जाता है। जैसे कि गलत कार्यों के प्रति जो है, जो ध्यान है वो अधिक से ज्यादा जो है खींचा जाता है, तो ये कारण भी उत्पन्न हो सकते हैं। अगर इस प्रकार के आपके साथ हो रहे हैं, आप भी इन चीजों से ग्रस्त हो, परेशान हो, तो घबराओ मत। आपको अपने इष्ट पर पूर्ण निष्ठा भाव होनी चाहिए, अपने गुरु पर पूर्ण रूप से विश्वास होना चाहिए। याद रखना, एक रिश्ता होता है विश्वास का। अगर आप अपने गुरु या अपने इष्ट के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहते हो, पूर्ण रूप से विश्वासदायक रहते हो, तो आपके इष्ट आपको अवश्य ही बचाएंगे, आपको जो अवश्य ही जीत दिलाएंगे। हम पूजा याचना उठा तो लेते हैं, कई बार यूट्यूब पर देख लेते हैं या किसी ग्रंथों में देख लेते हैं, किताबों में देख लेते हैं, किसी से सुन लेते हैं और उस तत्ता एकदम उबाल लेकर हम उस चीज को करने बैठ जाते हैं। पहले अपनी बॉडी पर पूर्ण रूप से आपको नियंत्रित होना होता है, अपनी बॉडी के ऊपर पूर्ण रूप से काबू करना आना चाहिए। क्रोध, अप डाउन, शरीर में दुर्बलापन, नींद आना, आलस्य उत्पन्न होना, तो ये कहीं ना कहीं संकेत होते हैं।
क्योंकि ये जो शरीर है पंच तत्वों से बना हुआ है, इन पंच तत्वों में ये चीजें होना बहुत ज्यादा स्वाभाविक ही है। और अगर ये चीजें आपके साथ हो रही हैं, उसी क्षण आपने क्या काम करना होता है, एक जल का लोटा रखिए, उस जल के लोटे के अंदर आपने प्रभु श्री राम का ये उंगली, बस ये उंगली तुरंत आप प्रभु श्री राम का, अपने इष्ट का, अपने गुरुदेव का नाम लेकर उस उंगली को जल के लोटे में डाल के रखिए और अपने आराध्य का नाम लेते जाइए। और जब भी आपके ऊपर ये क्रोध आता है तो उस, उस, उस उंगली को उठाने के बाद आपने अपनी आंखों पर वो चीज लगानी है। मात्र तीन बार, मात्र तीन बार अपनी आंखों पर स्पर्श करने से आपका शरीर जो है नॉर्मल हो जाएगा। और अगर किसी भी प्रकार की अगर ऊपरी की संकेत लगते हैं, शरीर के अंदर अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश कर कर इस प्रकार का कार्य कर रही है, तो तुरंत आपने क्या करना है, तीन काली मिर्च लेनी है, अपने ऊपर से वारनी है और अपने इष्ट और अपने आराध्य के चरणों में रख देनी है। बाद में जब वो काली मिर्च होती है वो आपने बहते जल में डाल देनी है, जब वो इकट्ठी हो जाए, जब आपकी पूजा दस दिन में पंद्रह दिन के अंदर। इस प्रकार का कार्य अगर आप कंटिन्यू करते हो, परमात्मा की कृपा से आप, अ, जरूर सक्सेस होगे, अपने पूर्ण सफलता हासिल करोगे और बहुत ज्यादा कृपा भी प्राप्त करोगे। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। आगे भी आपके लिए और भी अच्छी से अच्छी और बेहतरीन से बेहतरीन वीडियो बनाने की पूर्ण रूप से कोशिश करेंगे। आप वीडियो को जरूर शेयर करें करो, ताकि शेयर करने से ये जिन लोगों के साथ इस प्रकार की घटना हो रही है वो इस चीज से संभल सकते हैं। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।